हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू जड़सकर क्लासेस रखे आपको सबसे आगे दोस्तो यदे आप भी इलाबाद हाई कोड ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हैं या फिर सुरू करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूर है दोस्तो तैयारी शुरू करने से पहले आप लोगों को इसके eligibility criteria के बारे में जरूर पता होना चाहिए बनना बाद में आप लोगों को बहुत पस्ताना पड़ सकता है तो वीडियो को अच्छे से देखिए और वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोड़ी सी request अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर पैस करें ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले उसका notification आपको मिले और आप लोगों को और भी कोई doubts है अप इलावाद high code group C से related या other post से related तो आप लोग comment में जरूर टाइप करें मैं उनका reply करने की पूरी पूरी कोजिस करूँगा तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो तो दोस्तो जैसा कि आप लोगों को screen पर दिख रहा है इस exam के लिए सिर्फ 12th class में पास होना चाहिए और age limit है 18 से 40 साल तो ये दो criteria तो ऐसे हैं जो monster students के पूरे होते ही होते है ठीक है एक चीज है जिस पे हम लोग ध्यान नहीं दे पाते है वो है triple C दोस्तो मैंने भी यही गलती करी थी और वो गलती आप ना करें इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कई बार मैंने यही गलती करी और इलावाद high court group C का exam मैं फिल नहीं कर पाया और UP के बहुत सार से बैतर कैसे help कर सकूं उसी के लिए ये यूटूब चैनल बनाया गया है तो दोस्तो मेरी आप लोगों को सिर्फ एक ही advice है कि जतना जल्दी से जल्दी possible हो उतना जल्दी से जल्दी आप लोग triple C जरूर कर लें क्योंकि इसमें भी 3-4 महीने का time लगेगा अभी तो खेर lockdown च कि उतना जल्दी सबसे पहले आप लोग triple C कर लीजी है क्योंकि लेकपाल की भरती आएंगी UP SSC की बहुत सारी vacancies आएंगी इलावाद high court की vacancies आएंगी तो आप लोगों के लिए UP की बहुत सारी vacancies हैं जिनमें triple C compulsory है तो आप लोग ये सबसे पहले कर लें जिससे कि आप लो इसका notification आपको मिले अगर आप लोगों को और भी कोई doubts हैं तो comment box में जरूर टाइप करें मैं आपकी help करने की पूरी पूरी कोसिस करूँगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care channel subscribe करना बिलकुल न भूले